Elvish Yadav पर एक और मुसीबत आन पड़ी दोस्तों। चलिए बात करते हैं कि आखिरकार पूरी बात क्या है। मंदिर में जो फोटो क्लिक करवाई गई उसके पीछे का क्या राज है और क्या क्लैरिफिकेशन सामने आई है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों, elvish yadav हाल फिलहाल Kashi Vishwanath Temple गए थे और उन्होंने वहां पर जाकर पूजा की, पूजा अर्चना की, बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने भगवान जी की ब्लेसिंग्स ली। लेकिन उसके बाद वायरल हुई एक तस्वीर और उस तस्वीर की वजह से elvish yadav बड़ी मुसीबत में फंस गए। उन पर एक कंप्लेंट दर्ज करवाई गई जिसमें ये लिखा था कि जिस एरिया में ये तस्वीर क्लिक करवाई गई है वो प्रतिबंधित एरिया है, यानी कि वहां पर किसी भी तरीके का कोई कैमरा या मोबाइल ले जाने की परमिशन नहीं है और उसके बावजूद जो है वो elvish yadav ने वहां फोटोज क्लिक कराई हैं। लेकिन दोस्तों, जो फोटो वायरल हो रही है उसमें हम देख रहे हैं कि elvish yadav ही नहीं बल्कि बहुत सारे उस मंदिर के लोग भी वहां पर मौजूद हैं। उस फोटो में बहुत सारे लोग हैं और यहाँ पे दोस्तों इसी मामले पर अब एक क्लैरिफिकेशन जो है वो आ चुकी है। क्लैरिफिकेशन दी है श्री काशी विश्वनाथ मंदिर के मुख्य कार्यपालक अधिकारी ने और उनका कहना है, इनका नाम है विश्वभूषण मिश्रा, और इनका कहना है कि ये जो फोटो जहां से सामने आ रही है, जहां पर ये फोटो क्लिक कराई गई है, वो प्रतिबंधित क्षेत्र नहीं है, नियंत्रित क्षेत्र है, मतलब वो क्षेत्र नियंत्रण में है। यहाँ अपने मोबाइल या कैमरा से फोटो नहीं ले सकते। मंदिर प्रशासन अपने कैमरामैन से उपलब्धता के अनुसार स्वयं फोटो करवाता है, यानी कि जो प्रशासन है, जो टेम्पल का प्रशासन है, वो लोग अपने कैमरा से फोटोज क्लिक करवाते हैं और फिर अगर सामने वाले को चाहिए तो वो उसको भी देते हैं। और यहाँ पे पूरा क्षेत्र हाई रेजोल्यूशन सीसीटीवी से भी जो है दोस्तों एक किस्म से प्रतिबंधित है। वहां पे सीसीटीवी कैमरास भी लगे हुए हैं और एक किस्म से जो elvish yadav पर इल्जाम लगाए जा रहे थे कि वो अपने कैमरा या अपने फोन से उन्होंने ये पिक्चर्स क्लिक करवाए हैं, ऐसा नहीं है। तो देखा जाए तो ये कंप्लेंट यहीं से खारिज हो जाती है क्योंकि जो मंदिर का प्रशासन है उन्होंने ये बहुत बड़ा बयान जारी कर दिया है। आप सभी को क्या है इस पर कहना, कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।